आगामी कार्यक्रम प्रायोजित किया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने। मैं पवित्र आत्मा के फल के बारे में सिखा रही हूँ। प्रेम, आनंद, शांति, धीरज, दयालुता, भलाई, विश्वास योग्यता, नम्रता और संयम। आज मैं आपको दयालुता और भलाई पर सिखाऊँगी। दयालुता और भलाई दोनों में क्या फर्क है? मुझे इन दोनों में अद्भुत समानता दिखती है। दयालुता ज्यादातर आचरण के बारे में है जिसमें हम जीते हैं, और भलाई ज्यादातर उन चीजों के बारे में है जो हम करते हैं। दया की प्रवृत्ति के कारण शायद आप जन्म से ही एक अच्छे व्यक्ति हों, विनम्र, मधुर व्यक्तित्व और उन लोगों के प्रति दयालु हों जो स्वाभाविक रूप से आपके पास आते हों, लेकिन ये दुनिया उस तरह से नहीं है जैसी कि होनी चाहिए। और शुभ समाचार ये है कि हम बदल सकते हैं। सभी लोग कहिए, मैं बदल सकती हूँ। अब मैं नहीं बदल पाती अगर मैं खुद को बदलने की कोशिश करती, लेकिन मैं बदल सकती हूँ क्योंकि नया जन्म पाते समय परमेश्वर ने मेरे आंतरिक मनुष्यत्व में सभी अद्भुत फल के बीज डालकर मुझे तैयार किया है। अब यदि आप में वो बीज है तो यह अच्छी फसल लाएगा, लेकिन आपको इसे लगाना होगा, सींचना होगा, आपको इसमें से जंगली फसल अलग करनी होगी। आपको जब भी इनमें से किसी भी आत्मा के फल के साथ चलने का मौका मिले तो चलिए, आप इस क्षेत्र में थोड़ा मजबूत हो जाएँगे और अगली बार आपको ऐसा करना थोड़ा आसान हो जाएगा। पिछले सालों में जब से मैं परमेश्वर के साथ चलती आ रही हूँ, उन्होंने मुझे अद्भुत रीति से इतना बदल दिया है कि मैं जैसी पहले थी अब वैसी नहीं हूँ। और मैं जानती हूँ आप में से कई लोगों को यही अनुभव हुआ है। परमेश्वर ने आपको भी इतना बदल दिया है। तो आप में से कितने लोग ज्यादा अच्छे हो गए हैं? आमीन। आप में से अब कितनों को लोगों के लिए अच्छी चीजें करना पसंद है? पता है, ये कितनी अद्भुत बात है, ये कह सकना उन्हें याद करते हुए जो आप हुआ करते थे। एक मिनट के लिए याद करते हैं। आप ईमानदारी से कह सकते हैं कि आपको सच में दूसरों के लिए अच्छी चीजें करने में आनंद आता है। गलातियों 5:22, पर पवित्र आत्मा का फल हमारे अंदर उनकी उपस्थिति से जो काम पूरा होता है, प्रेम, आनंद, प्रसन्नता, शांति, धीरज, एक जैसा स्वभाव, सहनशीलता, यानी बहुत कुछ धारण कर सकते हैं, दया, भलाई, परोपकार, विश्वास योग्यता, नम्रता, विनय या विनम्रता और संयम। ऐसे कामों के विरोध में कोई व्यवस्था नहीं जो दोषारोप ला सके। यदि आप इस तरीके से लगातार चले होते तो शैतान को भी आप में गलतियां ढूंढने में कठिनाई होती, शैतान को भी। याद रखें कि हमने जिस पर अपना ध्यान केंद्रित किया है वही विकसित और परिपक्व होता है, हमारे जीवन में बढ़ता है। तो जब आप उन चीज़ों पर अपना ध्यान लगाएंगे जिन्हें आप पाना चाहते हैं, सिर्फ उन्हें तलाश करें। ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्वार्थी बना देगा, चाहे आप इस पर मसीही लेबल लगा दें। लेकिन यदि आप पवित्र आत्मा के फल पर अपना ध्यान केंद्रित करें और परमेश्वर की आज्ञा मानें, आप जहां भी जाएं वहां आशीष बने, तो आपके जीवन में यही चीजें विकसित होंगी। एक बार मैंने पूछा था, आपने अपने जीवन में कितना समय प्रेम पर और पवित्र आत्मा के फल पर अध्ययन करते हुए बिताया है? आपने कितनी किताबें पढ़ी हैं पवित्र आत्मा के फल पर? कितनी बार बाइबल का अध्ययन किया है? पवित्र आत्मा के फल पर आपके पास सीडीज की कितनी श्रृंखलाएं और डीवीडीज की कितनी श्रृंखलाएं हैं? पता है, हम आपकी पुस्तकालय को देखकर कह सकते हैं कि यह हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण है। क्या आपने कभी एक कुरिन्थियों तेरह में भाग लिया है? बल्कि सच में कभी उन शब्दों की परिभाषाओं पर ध्यान दिया है कि धीरज क्या है, दयालुता क्या है, भलाई क्या है, नम्रता क्या है? मैं आपको प्रोत्साहित करती हूँ कि आप वो अध्ययन करना शुरू करें जो परमेश्वर के लिए महत्वपूर्ण है। परमेश्वर के लिए महत्वपूर्ण। एक थिस्सलुनीकियों पांच। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जितना आप इस तरह से व्यवहार करेंगे उतना खुश रहेंगे। ऐसा नहीं कि ये तो किसी और व्यक्ति के लिए है, आपको इससे कुछ लेना देना नहीं। जितना हम ऐसे व्यवहार करेंगे, पहली बात हम परमेश्वर के चेहरे पर मुस्कान लाएंगे, जो कि मेरे लिए महत्वपूर्ण है। मैं परमेश्वर को प्रसन्न करना चाहती हूँ। आप नहीं चाहते क्या? क्योंकि उनके पास बहुत से लोग हैं जिन्हें देखकर उन्हें काफी दुख होता होगा। तो आप परमेश्वर के चेहरे पर मुस्कान ला सकते हैं। जितना आप इन चीजों को करेंगे उतने ही आप भी खुश रहेंगे। आप अपने आनंद को तुरंत बढ़ा सकते हैं इन फलों को अपनाने के द्वारा। हम एक थिस्सलुनीकियों में करीब चार वचनों को देखेंगे। पौलुस चर्च को बस साधारण निर्देश दे रहा था और यह दिलचस्प है कि उनके वाक्य इन चीजों के बारे में निर्देशों से भरे हुए हैं। इन चीजों के बारे में वचन आठ, पर हम तो दिन के हैं, इसलिए विश्वास और प्रेम की झिलम पहनकर और उद्धार की आशा का टोप पहनकर सावधान रहें। अब थोड़ी देर पहले मैंने इन्हें धारण करने के बारे में कहा था। ये दिलचस्प है, बाइबल ने कितनी जगह इन चीजों को धारण करने के बारे में कहा है, धारण करने के। और कई साल पहले मुझे लगातार एक सपना परेशान करता था कि मैं अपनी सभा में जा रही हूँ, मैंने पाजामा पहन रखा है, मैं ट्रक्स का इंतजार कर रही हूँ जिसमें मेरे कपड़े थे, पर वो ट्रक नहीं आए, नहीं आए और आराधना खत्म हो गई। बाहर जाने का मेरा समय भी आ गया। अब मुझे बड़ी शर्म आ रही थी क्योंकि मुझे पाजामे में ही बाहर जाना पड़ा।
और मुझे वो सपना जरा भी समझ नहीं आया। अनेक सालों के बाद जब परमेश्वर मुझे शिक्षा देने लगे प्रेम धारण करने के बारे में, सत्यनिष्ठा धारण करने और शांति के अपने जूते धारण करने और करुणा और दया को धारण करने के बारे में, और सिखाने लगे कि मैंने आत्मा में सही तरीके से पोशाक धारण नहीं की। अब जिस तरह से आप आत्मिकता में धारण करते हैं वो मानसिकता में तैयार होना है। इसलिए हो सकता है मैं आपको ऐसा भी कहूं कि यदि आप दयालुता और भलाई के बारे में नहीं सोचेंगे तो आप किसी भी व्यक्ति के साथ ऐसे नहीं बन पाएंगे। दिन खत्म हो जाएगा। क्या आपने तय कर लिया है कि आज आप किसी व्यक्ति के लिए आशीष बनेंगे? क्या आज सुबह आपने किसी चीज के बारे में सोचा है? मैंने सोचा था पर मैं बताऊंगी नहीं, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं एक महान व्यक्ति हूँ। मैं आपसे कहती हूँ कि मैं अपने जीवन में कई सालों तक दुखी रही और अंत में मुझे पता चला कि कैसे खुश रहा जाए और मैं इसे कार्य में लाऊंगी। आप जितना परमेश्वर को प्रसन्न करेंगे उतने ही आप खुश रहेंगे, क्योंकि उनकी आत्मा आपके अंदर रहती है। यदि वो मुस्कुरा रहे हैं तो आप भी मुस्कुराएंगे। किसी के लिए आशीष बनिए। समय से पहले ही तय कर लीजिए कि जब कोई आपके प्रति अपराध करे तो क्षमा करेंगे। समय से पहले तय कीजिए लोगों को चीजें देने के लिए, उन्हें उपहार देने के लिए और उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए। सुबह उठकर सिर्फ सोचिए, ठीक है प्रभु, आज मेरा ये लक्ष्य है, आज मैं जहां भी जाऊंगा मुझे नहीं पता कितने लोग मुझे देखेंगे, शायद पंद्रह, बीस, पच्चीस, लेकिन मैं उन सबसे कुछ ऐसा कहना चाहती हूँ ताकि मुझे मिलने से पहले वे जैसा महसूस कर रहे थे उससे बेहतर महसूस करें। आप में से कितने ये समझते हैं कि जितना आप अपना मन खुद पर से हटाएंगे उतना ही आप ज्यादा मुक्त हो पाएंगे? सबसे महान बात जो परमेश्वर ने की वो है उन्होंने मुझे अपने आप से मुक्त कराया। मेरा जीवन सिर्फ मैं, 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 मैं बनकर रह गया था। मैं अपने मैं से बहुत तंग आ गई थी। क्या यहाँ कोई है जो खुद से तंग आ गया है? आप ये कर सकते हैं, लेकिन मैं बता दूं आपको ये करना होगा जानबूझकर। महसूस होने का इंतजार ना करें। आपको सच में नहीं पता आज जब मैं उठी मुझे कैसा लग रहा था। किसी कारणवश मैं इस सप्ताह के अंत में थोड़ा ज्यादा थक गई थी, और कौन जानता है क्यों, जो कोई भी जानता है। मैं वही करती हूँ जो मुझे करना चाहिए। आपको पता है आप इसे नहीं जान पाएंगे, लेकिन फिल विकमैन पूरे सप्ताह अंत में बीमार थे। वो यहाँ आकर आप लोगों के लिए आराधना में शानदार तरीके से अगुवाई करते हैं। आपको हमेशा अच्छा महसूस करने की जरूरत नहीं लोगों को आशीषित करने के लिए। मैंने कहा किसी को आशीषित करने के लिए आपको हमेशा अच्छा महसूस करने की जरूरत नहीं, और आपका आगे बढ़कर ऐसा करना जीवन में चरित्र को विकसित करता है, जिसके बारे में आप जानते हैं कि आपको तो ये करना ही है, भले आप इसे चाहें या ना चाहें। गलत व्यवहार करने के लिए बुरा महसूस करना एक बहाना नहीं है।
तो आज सुबह मुझे इतना बढ़िया नहीं लग रहा था, मैं थकी हुई थी। ओ प्रभु यीशु, मेरी मदद कीजिए। आपको पता है, ये आपके लिए है जैसे ओ, मतलब मुझे इसे करना अच्छा लगता है, लेकिन शायद ये मेरे लिए पांच हजार लोगों से मुलाकात है और इसलिए मुझे खुद को तरोताज़ा रखना पड़ता है, अपने आचरण को सही। और हम सब जानते हैं कि यदि आप थोड़ा ज़्यादा थके हुए हों, फिर आपको थोड़ा ज़्यादा काम करना पड़ेगा अपने आचरण को सही रखने के लिए। और इसलिए मैंने जानबूझकर तय किया है कि जिसके बारे में मैं जानती हूँ कि जब आज मैं घर जाऊंगी तो मैं कुछ लोगों के लिए ऐसा करूंगी। और मैं आपसे कहती हूँ कि आप जितना ज्यादा अपना मन खुद पर से हटाएंगे, उतना ही आजाद और खुश महसूस करेंगे। तो मैं आपसे दोबारा पूछूंगी, मैं चाहती हूँ आप इसका जवाब जोर से दें। मैं आपको सिर्फ थोड़ा सा जांचने की कोशिश कर रही हूँ, थोड़ा सा जांचने की। वास्तव में आपने आखिरी बार कब बैठकर योजना बनाई दया करने या भलाई करने के बारे में? हमें उन चीजों के लिए योजना बनाना जरूरी है। जिस तरह से आप प्रेम को धारण करते हैं, प्रेम में चलने के लिए अपने मन में तय करने के द्वारा, उसी तरह आप भलाई को भी धारण करते हैं। दयालुता धारण करने का एक तरीका है, समय से पहले ही तय कर लेना। जब लोग उस तरह से चीजों को नहीं करते जिस तरह मैं चाहती हूँ कि की जाए, तो मैं उन पर दबाव नहीं डालूंगी, बस इतना कहूंगी कोई बात नहीं। दुनिया में लोगों पर काफी दबाव है, हमें इसे और बढ़ाने की जरूरत नहीं, हमें उसकी मदद करने की जरूरत नहीं। आमीन। आप खुश हो सकते हैं क्योंकि मैं अपना संदेश नहीं बदलूंगी। प्रेम को धारण कीजिए। वचन तेरह, हे भाइयों, हम तुमसे विनती करते हैं कि जो तुम में परिश्रम करते हैं उन सभी की तारीफ और सराहना करो और उनका आदर करो और अपनी आज्ञाकारिता में प्रेम के साथ उनको बहुत ही आदर के योग्य समझो। आपस में मेल मिलाप से रहो और अपनी आज्ञाकारिता में प्रेम के साथ उनको बहुत ही आदर के योग्य समझो, आपस में मेल मिलाप से रहो। तो यहाँ दो वचनों में उसने प्रेम के बारे में बताया है और अब वो शांति के बारे में कह रहा है, शांति के। वचन चौदह, और हे भाइयों, हम तुमसे नम्रता पूर्वक ये विनती करते हैं कि जो ठीक चाल नहीं चलते उन आवारा, उपद्रवी, बेकाबू लोगों को समझाओ, डरपोक और बुजदिल लोगों को उत्साहित करो, कमजोर दिल वालों की मदद करो। <laughs> और सभी के साथ धैर्यवान रहो, गुस्से पर काबू रखते हुए। वचन पंद्रह, सावधान कोई किसी से बुराई के बदले बुराई ना करे, पर सदा और भलाई करने पर तत्पर रहे और आपस में सबसे भी भलाई ही <laughs> चेष्टा करो, सबसे भी भलाई। ये सभी बस एक थिस्सलुनीकियों पांच सभी साधारण निर्देशों से भरा है। पौलुस ने लोगों से कहा, देखो मैं चाहता हूं आपका जीवन सबसे उत्तम हो जिसे आप पा सकते हैं। हे, यीशु हमारे लिए मरे ताकि हमें सबसे अच्छा जीवन मिले। चर्च, मैं चाहती हूँ आपको सबसे उत्तम जीवन मिले जिसे आप पा सकते हैं, और बाहर कई लोग खोए हुए हैं जो यीशु को नहीं जानते। तो चलिए हम दुनिया में जाएं और उनके लिए एक जीवित संदेश बने। हमारे आचरण को और हमारे कामों को प्रचार करने दें। हम स्वयं जीवित संदेश बने, लेकिन आप लगातार कामों द्वारा बहस नहीं कर सकते। क्या आपने सुना? आप मेरी बात समझे? यहाँ शायद आप एक ऐसी महिला हों जिनके पति का उद्धार नहीं हुआ है और आपने उन्हें सुसमाचार का प्रचार करने की कोशिश की, ये भी बताया कि उन्हें क्या करना चाहिए, पर वो आप पर ध्यान नहीं देते। लेकिन अगर आप पांच साल तक अपने घर में पवित्र आत्मा के फल दर्शाती तो आपने उनका ध्यान पा लिया होता। आप तो ऐसे पांच साल, उप्स, शायद आपको ज्यादा धैर्य की जरूरत है। लेकिन सच में मेरा मतलब है, ये ऐसे जैसे पौलुस थिस्सलुनीकियों चर्च में बैठकर कह रहे हो, ओहायंस, क्लेवेलियंस, मैं नहीं जानती, और वो कह रहे हो देखो महान जीवन पाने का एक तरीका ये है, बस प्रेम को धारण कर लो, लोगों को प्रोत्साहित करो और तुम्हारे बीच में शांति बनी रहे। हर एक के साथ धैर्यवान रहो, अपने गुस्से पर काबू रखो, दया दर्शाने का उद्देश्य रखो, परमेश्वर को खोजो। और फिर इसके बाद वो कुछ और भी सामर्थी बातें कहते हैं जो पवित्र आत्मा के फल नहीं हैं, लेकिन मुझे ये अच्छा लगा। हर बात में परमेश्वर को धन्यवाद करो, चाहे कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, आभारी रहो और धन्यवाद दो, क्योंकि तुम्हारे लिए यीशु की यही इच्छा है। क्या आप जानते हैं, मेरी ओर देखिए, मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। जिस समस्या के बारे में आपको लगता है ये पूरी दुनिया में सबसे भयानक और बुरी है, तो ये सिर्फ आप ही की परेशानी नहीं। आप पूछ सकते हैं तो मेरी परेशानी क्या है? अपनी परेशानी की वजह से आप जिस तरह से काम करते हैं, शायद वही आपकी परेशानी है।
हाँ। अब याद कीजिए, आज सुबह मैं थोड़ी थकी हुई थी। कृपा दया है और दया कृपा है। हमें परमेश्वर की कृपा अच्छी लगती है। ओ मेरे प्रभु, ये कितनी अद्भुत है कि हम गलतियाँ करते जाएँ और परमेश्वर हमें क्षमा करते जाएँ, कि वो कभी भी हमें अपने जीवन से बाहर नहीं निकालते, क्योंकि हम हर चीज बिल्कुल उसी तरह नहीं करते जिस तरह वो चाहते हैं कि हम करें। उनकी दया हर दिन नई होती जाती है। हर दिन वो नया जत्था बनाते हैं क्योंकि कल मैंने सारा इस्तेमाल कर दिया था। आप में से कुछ लोगों को जागना जरूरी है, इसलिए सुबह जल्दी जाकर परमेश्वर के साथ समय बिताना बहुत महत्वपूर्ण है। मैं जल्दी नहीं उठता। क्या आप चाहते हैं कि दिन पूरी तरह से और अद्भुत रीति से अत्यंत दुखी रहे? दिन की सही शुरुआत के लिए आपका कुछ करना जरूरी है। यदि आप ऐसे व्यक्ति नहीं हैं जो ज्यादा समय तक इसे कर सके, आपको पता है लंबे समय तक, तो पाँच मिनट या तीन मिनट या कुछ समय बिताइए और बस इतना ही। परमेश्वर मेरी मदद कीजिए, मदद कीजिए, मैं प्रेम धारण करना चाहती हूँ, घर से बाहर लोगों से सही व्यवहार करना चाहती हूँ। मेरी कुछ परेशानियां मुझे चिड़चिड़ा बना देती हैं, पर इन्हें दूसरों पर जाहिर मत होने दीजिए। बाहर अच्छा व्यवहार कीजिए। कितने सोचते हैं कि ये सामान्य व्यवहारिक सलाह है? व्यवहारिक? लेकिन हम अक्सर क्या करते हैं? हम जाते हैं भावनाओं के अनुसार। सारा दबाव मुझ पर है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, जैसे मैं काम करती हूँ उसमें मैं कुछ नहीं कर सकती, मुझे परेशानी है। सभी को परेशानियां हैं, केवल आप ही वो व्यक्ति नहीं, सबको हैं परेशानियां। आपको कैसी भी परेशानी क्यों ना हो, शायद इस जगह में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी परेशानी आपसे भी बुरी है। चलिए आइए देखते हैं मत्ती ग्यारह का अट्ठाईस। मैं आपको प्रोत्साहित कर रही हूँ और भी अच्छा बनने के लिए। मैं कभी मतलबी मसीही हुआ करती थी, कम से कम मैं तो इसे मानती हूँ। और सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके पास एक चर्च मुखौटा है, आप चर्च के दरवाजे पर इसे पहन लेते हो। प्रभु की स्तुति हो, धन्यवाद यीशु, परमेश्वर की महिमा हो, हालेलुया, आमीन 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 आमीन। मैं आपसे प्रेम करती हूँ पास्टर, आपसे प्रेम करती हूँ बहन, आपसे प्रेम करती हूँ भाई, आमीन। और फिर घर जाकर, इस घर में तुम लोगों को क्या हो गया है, मैं तुम सबसे तंग आ गई हूँ, ये चीजें करते करते थक गई हूँ मैं। मुझे याद है चर्च में मैं अपने पति के बगल में खड़े होकर हाथ उठाकर गीत गाते समय ये सोचती कि अगर वो ऐसा सोचते हैं कि मैं खाने के लिए कुछ भी पका दूँगी तो आज भूल जाएँ। वो हर समय फुटबॉल का खेल देखते हैं और मैं सब काम करती रहती हूँ। मैं इससे ऊब चुकी हूँ, थक गई हूँ मैं, अब नहीं करूंगी। I surrender all.
मुझे ऐसा लगता था जैसे यीशु हमें क्यों आकर्षक लगते हैं? क्योंकि वो ऐसे हैं। इसलिए अगर दुनिया में अपने प्रतिनिधित्व के रूप में वो हमारा उपयोग करते हैं, हमारे उदाहरण के द्वारा लोगों को आकर्षित करने के लिए, तो हमें इस तरह होना होगा। सबसे महान चीज जो हम कर सकते हैं वो है दुनिया में बाहर जाकर, चाहे ये कितनी भी बेढंगी क्यों ना हो, पवित्र आत्मा के फल को दर्शाएं। और मैं ऐसा नहीं कहती कि आप लोगों को अपने ऊपर पैर रखकर चलने दें, मैं परमेश्वर की तरह व्यवहार करने को कह रही हूँ। यीशु ने लोगों से कहा जब कहना जरूरी था। वो लोगों के साथ स्पष्ट थे, लेकिन फिर उन्होंने लोगों को अपने जीवन में आने से नहीं रोका। आज सुबह मैं इस बारे में सोच रही थी, मुझे लगता है जिस तरीके से हम लोगों को सजा देने की कोशिश करते हैं वो है उन्हें क्षमा नहीं करना, और तब हम एक दीवार बना देते हैं उन्हें अपने जीवन में आने से रोकने के लिए। पता है, आप किसी व्यक्ति के ठीक बगल में खड़े होते हुए भी उन्हें अपने जीवन से बाहर कर देते हैं। आपके अभिनय से ज्यादा अच्छा है मेरा प्रचार। मैं तुम्हें अब ये दोबारा नहीं करने दूंगी, तुम मुझे दोबारा दुखी नहीं कर सकते। पर यदि आप दुखी होने की इच्छा नहीं रखते तो आप प्रेम नहीं कर सकते। और यदि आपने दूसरों को बाहर कर दिया तो आप खुद भी कैद हो जाएंगे, खुद भी। हमें एक दूसरे के साथ सम्मिलित होना चाहिए। परमेश्वर चंगाई दाता हैं, वे आप में रहते हैं, और यदि कोई भी व्यक्ति आपको हानि पहुंचाए वो उसे ठीक कर सकते हैं। मत्ती ग्यारह का अट्ठाईस, यीशु ने कहा, हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। मैं तुम्हारी आत्मा को विश्राम, आराम और ताजगी दूंगा। मेरा जुआ उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र, विनयशील और मन में दीन हूँ, और तुम अपने मन में राहत और आराम और ताजगी और विश्राम, आशीषित शांति पाओगे, क्योंकि मेरा जुआ भला, उपयोगी है और ये कठोर, कठिन, तेज और बरबस नहीं है, बल्कि ये आरामदायक, अनुग्रहकारी और सुखद है, और मेरा बोझ हल्का और उठाने में आसान है। अब मुझे इससे क्या मिला? यीशु। बस यीशु के साथ जुड़े रहना आसान और सरल है। <laughs> मैं आपसे एक प्रश्न पूछूं, क्या आपके साथ संबंध बनाए रखना आसान है?
रुकिए और इसके बारे में शांति से सोचिए। चलिए भी, मेरा मतलब क्या आपके साथ निभा पाना आसान है? वो कौन सी चीज है जो आपको रोके रहती है? आपको खुश रखने के लिए क्या करना पड़ेगा? अगर किसी व्यक्ति को कोई बुरी बात छोड़नी है तो इससे पहले उसे कितनी बार अच्छे काम करने पड़ेंगे? ओ देखिए, आज मैं संतों को बेचैन कर रही हूँ यहाँ। आप कहीं अटक गए हो, हमारे पास सिर्फ आधा घंटा बचा है। डेव के साथ निभा पाना हमेशा से आसान रहा है और कहने से दुख होता है, मैं कई सालों तक गुस्से से इतनी भरी हुई थी कि मेरे साथ निभा पाना मुश्किल था। मुझे खुश रखना असंभव था क्योंकि मैं खुद के साथ खुश नहीं थी, इसलिए जो कुछ भी चल रहा था मुझे अच्छा नहीं लगता था। जब दया की बात आती है, अगर आपने कभी भी सीखा है कि खुद के लिए परमेश्वर की दया कैसे पाएं, तो आप कभी भी दूसरों के प्रति दयालु नहीं हो पाएंगे यदि आपने परमेश्वर की दया नहीं पाई। हम वो कभी नहीं दे सकते जो हमारे पास नहीं है। इसलिए ये सब कुछ परमेश्वर के साथ आपके संबंध से शुरू होता है। आपका उनसे संबंध कैसा है? वो कठोर और सख्ती से काम करने वाले नहीं, वो दयालु और कृपालु और भले हैं और जल्दी से क्षमा करते हैं। उनके साथ निभाना आसान है। यीशु ने कहा, मेरे पास आओ, मेरे साथ निभाना आसान है। मैं तुम्हारे जीवन में विश्राम दूंगा, मैं तुम पर दबाव नहीं डालूंगा और जब तुम गलतियां करोगे तो मैं हरदम तुम्हें बुरा महसूस नहीं कराऊंगा और जब भी तुम्हें मदद की जरूरत पड़ेगी तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा। अगर तुमने गलती की तो भी मैं इसे भूल जाऊंगा और कहूंगा कोई बात नहीं, हम सब गलतियां करते हैं। पर Joyce, आप तो जानते हैं अगर हम ऐसा व्यवहार करेंगे तो लोग हमारे ऊपर चलने लगेंगे। एक समय था जब आपको लोगों के लिए खड़ा रहना पड़ता था। अगर आपका कोई कर्मचारी हमेशा काम पर देरी से आता है तो मुझे रोज कहने की जरूरत नहीं कि हे कोई बात नहीं, कोई दबाव नहीं। अंत में आपको कहना ही पड़ेगा, अगर तुम दोबारा देरी से आए तो तुम्हें नौकरी से निकाल दिया जाएगा। पर मैं ये उसके बारे में कह रही हूँ जो लोग सच में गड़बड़ी करते हैं। आपको पता है हम सब गलतियां करते हैं और इसमें किसी की गलती नहीं कि अगर वे सब कुछ वैसा नहीं कर पाते जैसा उन्हें किसी खास दिन करना चाहिए था। अगर आप महिला हैं तो आपको पता है कि आपकी जरूरतें रोज बदलती हैं। एक दिन आपको चाहिए हग्स एंड किसेस और दूसरे दिन don't touch me, don't touch me, और वो बेचारा ऐसे ही।
<laughs> ओके लेडीज, मुझे देखिए, मैं आपका एक सेकंड लूँगी बस और बताना चाहती हूँ, यदि आप मेरी बात माने तो सच में ही आपकी मदद करेगा। अगर आप शादीशुदा हैं तो अपने पति को आपको खुश रखने का काम मत सौंपिए। आप कहते हैं क्या उनको मुझे खुश नहीं रखना चाहिए? मैं आपको बताती हूँ आपको कहाँ से शुरू करना है। आप वो सभी चीजें करना शुरू कीजिए ताकि वो खुश रह सकें। कठिन परिस्थितियों का सामना करने से पहले हमें प्रार्थना करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम हर दिन ऐसी प्रार्थना क्यों नहीं करते? परमेश्वर, आज मुझे दयालु बनने में मदद कीजिए ताकि मैं उन लोगों को क्षमा कर सकूँ जो मेरा दिल दुखाते हैं। मुझे नहीं लगता ये यूँ ही हो जाएगा। हमें इस पर अपना ध्यान केंद्रित करना पड़ेगा, इसकी इच्छा करनी पड़ेगी, इसके बढ़ने की। और जब हमें ये इच्छा होगी तो परमेश्वर हमसे जुड़ जाएँगे, इसे करने का सामर्थ्य देंगे। तुम अपने जीवन में कितने आशीषित हो जाओगे। ये सचमुच आपको आनंदित करेगी।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।